सुभा रिसे राजकुमर थियोडोर के साथ स्लॉमेरिया के उपर उनके पॉलिसेस के बारे में बात कर रही थी फिर वो उनसे कहती है अक्चुली मैं यहाँ अपसे एक मदद मांगने आई हूँ जो सुनकर थियोडोर हेरान हो जता है दूसरे सिन में हम देखते हैं कि सारे मेड्स रिसे को खबर दे रहे हैं कि उनका प्रिपेरेशन खतम हो चुका है आर्नोल्ड को किंडम कोईल से एक लेटर मिला है वो इस लेटर को उपन करके पढ़ रहा था तभी रिसे आकर उसे कहती है राजकुमर आर्नोल्ड मेड्स ने बड़ी मेहनत से अब के लिए एक भ आपके साथ वहां रहना चाहती हूँ राजकुमर आर्नोल्ड आर्नोल्ड कहता है सुनने में मज़ेतर लग रहा है सुक्रिया तुमने मेरा मूड अच्या कर दिया आर्नोल्ड इस भिला को देखकर कहता है ये भिला कई सालों से खाली पड़ा था तुमने तीन हपते में इस तुम्हारा एक्स्प्रेसन वैसा है जैसा मैं तुम्हारा तारिप करने पर तुम अक्सर देती हूं। रिसे कहती हैं सुचो यह जूट आपके मुझे अपनी तारिप सुनकर मुझे खुशी मिलती है। इस भीला में अच्छी सनलाइड आता है और अच्छी हवा भी आती है। वैसे क्या आपको याद है उस दिन पार्टी में अपने जो कहा था कि आप मेरे साथ तलवार बाज़े करना चाहते है। अरनल्ड को भी याद आता है कि उसने रिसे को इसा कुछ कहा था। रिसे कही दी है कि आप मुझे अपके स्पेसल ट्रेनिंग मेथोड सिखाएंगे जो आप और इंपरल नाइड्स यूज करते है। मैं जब से इहां आई हूँ तब से आप सब के ट्रेनिंग को दिखते आ रही हूँ पर आपके और इंपरल नाइड्स के मुमेंट्स दूसरों से काफी अलग है। मैं तुम्हारा इंतसार करूंगा। कुछ एसे कपड़े पहन लो चिन में तुम आसानी से मूब कर सको। इन दोनों को आमने सामने देख तोनों कार्ट्स हेरान थे। रिसे समझ चाती है कि यहां का कंडिशन बैटल फिल्ड से सिमिलार बनाया गया है। आरनोल्ड उसकी तारिप करके कहता है। लिए प्रिपरेशन कर रही है। रिसे उसके सामने दोर सत रखते हुए कहती है। ठीक है तो अगर मैं जित्ती हूँ तो आपको मुझे एक सवाल का जवाब देना ही होगा। चाहे वो सवाल कैसा भी हूँ। अगर मैं हारती हूँ तो राजकुमार आप मुझसे कोई ही है अपने मुपस में। रिसे पूरी तरह से ठक जाती है पर आर्नॉल्ड को एक चोट भी नहीं पहंचा पाती है। वो दोनों गार्स यह नोटिस करते हैं कि उसकी मुव्मेंट्स सदलनी इंप्रूव हो गए है। इसे टाइम आर्नॉल्ड वो मुप करता है जो उसने पि मुझे भी जादा स्ट्रंग है लगता है मुझे इर्सा हो रहा है। रिसे कहती है मैंने जितना जाना है आप सबसे सकते सली इंसान हो राजकुमर आर्नॉल्ड यह कहिकर वो उसके पांच सल बात वाले भविस्तिरूप को याद करती है। आर्नॉल्ड कहता है अब थोड़ा मेरे उपर भी ध्यान दो फिर इन दोनों की फाइट में रिसे हार जाती है। आर्नॉल्ड उसके हाथ का लग खुलते हुए उसे कहता है मैं जो चाहूंगा तुम वही करोगी ना तो मैं चाहता हूँ कि आज से दो दिन बाद दो पहर में हम सेहर में जाएंगे। क्या हुआ अब खड़ी हो जाओ। रिसे कही दी है अब जाहिए मैं बाद में आती हूँ अक्चुली इस प्राटिस के बाद मेरे हाथ और पेर काप रहे है। ये सुनकर आर्नॉल्ड उसे उठा लेता है। रिसे को अंदर से ही कुछ अलग सा महसूस होता है वो बार बार कही दी है प् तुम मुझसे क्या सवाल पुछना चाह रही थी अगर तुम जितती तो रिसे पुछती है मैं पुछना चाह रही थी कि अपका बड़े कभ है आर्नॉल्ड कहता है बारवे महिने का 28 दिन रिसे रात को अलिवर से पुछती है राजकुमर आर्नॉल्ड कहा है अलिवर कहता है अक्चुली उनका इतना अफिसियल काम पड़ा है कि वो रेस्ट लेने के बज़ाए अभी भी काम कर रहे है रिसे आर्नोल्ड से कहती है जादादर के लिए जगना अब कि सहरत के लिए अच्छा नहीं होगा आर्नोल्ड कहता है वैसे भी मैं नहीं सो सकता रिसे कह दी है तो मैं आपको सुलाओंगी रात को वो उसे भीले में ले आती है और कह दी है मैं आपके पास हूँ तो चिंता की कोई बात नहीं है अब सो जाईए आर्नोल्ड को फिर भी नींद नहीं आ रही थी तो रिसे उसके पास बेट कर उसे थप थपाने लगती है ताकि उसे नींद आ जाए वो ऐसा अपने पिछले लूप में अपने मालकिन के लिए करती थी जब एक किमेड थी अचानक उसकी नजर आर्नोल्ड के चोड के निसन पर जाती है और वो कीवरियस होकर उसे टच करती है आर्नोल्ड उसके हाथ को पकड कर कहता है रुको अगर मैंने अपना गलाउस पहना होता तो अच्छा होता ना क्योंकि तब मैं तुम्हें चू सकता बस मज़ा कर रहा हूँ यह सुनकर इसे को लगता है कि आर्नोल्ड उसे टच करना चाता है तो वो कहती है आगे बढ़िये अगर आपको इससे अच्छा लगता है तो आर्नोल्ड उसके मुँपे तक्या मार कर कहता है तुम अजीब हो मेरे पास सोने से पहले भी तुमने कुछ नहीं सोचा मुझे नीद आने तक मेरे पास ही रहो ये खाली रूम से ज़्यादा सुकुन देता है सुबहर इसे देखती है कि आर्नोल्ड पहले से ही उठके उसे ही देख रहा है क्यूंकि बो भी इहां उसके पास हो गई थी ओलिभर आकर आर्नोल्ड से बात करता है इधर इसे एक उईक लेती है फिर वो भेस बदल कर नाइस के ट्रेनिंग में सामिल हो जाती है इसी के साथ सेबन टाइम लूप का ये बला विसोड ही पर खतम हुआ मैं मिलूंगी अपसे अगले वीडियो में सायो नारा